Welcome guys. सो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे हम हम आज जो स्टॉक असिस्टेंट का एग्जाम हुआ है उसके मैथ्स और Reasoning के क्वेश्चन। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यहाँ पे आपको सिलोजिज्म का फर्स्ट क्वेश्चन था, इसका आंसर आपका आएगा डी पार्ट। 99 क्वेश्चन का आंसर है D part, no pet is a fish. ये मैंने यहाँ पे सोल्यूशन भी बनाई है, वेन डायग्राम जो आपको गिवन दिया था, ठीक है। सिलोजिज्म की एक ही वीडियो मैंने पढ़ाई थी, वहीं से क्वेश्चन आया हुआ, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन। ये प्रॉफिट एंड लॉस में से क्वेश्चन, इसको जब सॉल्व करोगे your answer will be D part, R S one two six zero. यहाँ पे सॉल्व भी किया, आप देख सकते हो सोल्यूशन को। क्वेश्चन नंबर जो 101 है, इसका यहाँ पे मुझे, मैं जो सॉल्व कर रहा हूँ वो मुझे आंसर मिल नहीं रहा है। आंसर होना चाहिए यहाँ पे 5 डेज़, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से चेक करो एक बार, 5 डेज़ आंसर है I think, तो इसकी रिप्रेजेंटेशन आप डाल दो, ये ऑप्शन में नहीं है। Find single discount equivalent to 10, तो एक, uh, एक आर्टिकल को आपने बेचा है, पहले 10% डिस्काउंट दिया, फिर 20%, तो आपको टोटल डिस्काउंट बताना है कितना होगा। तो हमने मान लिया उसकी कॉस्ट 100 है, तो 10% करोगे तो कॉस्ट कितनी बचेगी 90, फिर 90 में से हमने माइनस किया 20% डिस्काउंट और लगाया तो फिर कॉस्ट बची 72। अब 100 में से 72 पहुंच गया, तो अगर एक सिंगल डिस्काउंट लगाऊं तो 100 माइनस 72, तो कितना डिस्काउंट लगाना पड़ेगा 28% का। B part is your answer. ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। 6 K G of tea is worth R S six पर K G and four K G of tea worth R S seven पर के जी। वो कह रहा है the cost of the mixture कितना हो जाएगा अगर इन दोनों को मिक्स कर दें। तो पहले तो इनकी कॉस्ट निकालो, छः के जी टी है और सिक्स रुपीज़ इसका प्राइस है, तो six into six thirty six हो जाएगा और four into seven twenty eight, ये टोटल कॉस्ट आ जाएगी 64। अब जो मिक्सचर, ये तो मिक्सचर की टोटल कॉस्ट आई, बट हमें निकालनी है मिक्सचर की कॉस्ट पर केजी, तो टोटल मिक्सचर कितना बनेगा, सिक्स के जी ये, फोर के जी ये, तो टेन के जी का मिक्सचर बनेगा। So sixty four divide by ten करोगे you will get four point nine two, sorry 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 four K G नहीं है ये। क्वेश्चन नंबर 103, तो ये तो सिंपल क्वेश्चन दिया था आपको, सिक्स के जी टी की कॉस्ट है सिक्स पर के जी और फिर फोर के जी टी एक अलग तरह की टी है जिसकी कॉस्ट है सेवन पर के जी। आपको कॉस्ट बतानी थी मिक्सचर की, अगर इन दोनों को हम मिक्स कर दें तो पहले की कॉस्ट है सिक्स के जी, सिक्स पर के जी और, अ, क्वांटिटी कितनी है सिक्स के जी, तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स। सेकंड की जो क्वांटिटी है फोर के जी और इसकी कॉस्ट पर के जी है वो सेवन रुपीज़ है, तो total cost four into seven twenty eight. तो ये तो टोटल कॉस्ट आ जाएगी 64 आपकी पूरे मिक्सचर की। और जो कॉस्ट पर केजी आपको निकालनी है तो पहले टोटल वेट करना होगा, टोटल वेट कितना है फोर के जी, सिक्स के जी, टेन के जी, तो sixty four point ten, six point four is your answer. तो ये एवरेज का क्वेश्चन है, ये भी सॉल्व किया, ये आपका आ जाएगा सिक्सटी के जी। सेम वही क्वेश्चन आए जो मैंने पढ़ाए, सेम डिटो क्वेश्चन ये पढ़ाए हुए हैं मैंने। विच ऑफ द, सॉरी ये आ गया आपका जीके क्वेश्चन। नेक्स्ट ये Reasoning का क्वेश्चन है, यहाँ पे इसका आंसर आपका हो जाएगा B part J O V. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, ये नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। यहाँ इसने बोला है रॉन्ग टर्म, ये इसने गलत बोल दिया, रॉन्ग टर्म नहीं फाइंड करनी थी, ये सारी राइट है। आपको यहाँ पे साइन ऑफ इंटरोगेशन में क्या आएगा वो बताना था, तो वो आपका आएगा 344। ये 1 का क्यूब प्लस 1 है, 2 का क्यूब प्लस 1 है, ये 3 का cube plus 1 and so on, ये पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। सो यहाँ पे भी रॉन्ग टर्म नहीं आएगा, यहाँ पे इसको नेक्स्ट टर्म बोलना था, नेक्स्ट टर्म बतानी थी। इसका आंसर आपका है डी पार्ट के जे एल।
नेक्स्ट ये फिर स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम का क्वेश्चन आ गया, ये सॉल्व करोगे इसका आंसर आ जाएगा आपका 6.6 किलोमीटर, ठीक है। ये मैंने सॉल्व किया यहाँ पे, ये इसकी एक्स की वैल्यू 33 करके ये आ गए, आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, ये किया हुआ है पूरा सॉल्व। नेक्स्ट ये क्वेश्चन आ गया, इसका आंसर आपका है 200 किलोमीटर, जो ट्रेन से वो ट्रैवल करेगा वो 200 किलोमीटर होगा। टोटल उसने जो ट्रैवल किया है वो पहले फाइंड करना होगा, क्योंकि आपको दिया है कि बाई एयर उसने किया है 1800 किलोमीटर और ये टोटल ट्रिप का कितना है, थ्री बाई फिफ्थ है, तो मैंने टोटल डिस्टेंस मान लिया एक्स, तो three by fifth of x is equal to eighteen hundred, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालोगे तो जो टोटल उसने डिस्टेंस कवर किया है वो 3000 किलोमीटर है। उसको फिर उसने ब्रेक किया, थ्री बाई फिफ्थ किया उसने एयर से, फिर वन थर्ड किया उसने किससे, कार से, और फिर जो बचा वो ट्रेन से किया। आपको सिर्फ बताना था कि ट्रेन से कितना किया, तो 3000 में टोटल आ गया, इसमें से माइनस करेंगे वन बाई थर्ड जो उसने किससे किया है, कार से किया है, वन बाई थर्ड करेंगे थाउजेंड, थ्री थाउजेंड में से थाउजेंड माइनस किया बच गया 2000। फिर स्टार्टिंग में जो एयर से किया था उसने वो तो 1800 था, वो भी माइनस करना होगा, सो टू थाउजेंड माइनस एटीन हंड्रेड भी करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 200 किलोमीटर। नेक्स्ट सैलोगिज्म का फिर से क्वेश्चन आ गया, आजकल Jkssb के एग्जाम में सैलोगिज्म से तो दो क्वेश्चन आप मान के चलो, तो यहाँ पे आपका आंसर है both first and second are true, ठीक है। नेक्स्ट आपका मैथ्स का क्वेश्चन आ गया नंबर सीरीज का, यहाँ पे पूछा है रॉन्ग टर्म, तो अब ये क्वेश्चन ही गलत दिया हुआ है, ये क्वेश्चन ध्यान से नोट करो जिनको आपको रिप्रेजेंटेशन डालनी है। यहाँ पे इसने एक नंबर मिस किया है, यहाँ पे 48 भी होना चाहिए था, तभी जाके ये सीरीज बनेगी, ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे 9 12 21 48, यहाँ पे 128 नहीं आएगा, यहाँ पे 129 आना चाहिए। अगर 48 भी दिया होता तो फिर आपका आंसर हो जाता 128 आपका रॉन्ग यहाँ पे टर्म है, लेकिन इसने 48 बीच में दिए ही नहीं तो ये एक पैटर्न ही नहीं बनेगा आपका। सो ये आपका क्वेश्चन रिवाइज हो जाएगा, ये डिस्कार्ड हो जाएगा, इसकी रिप्रेजेंटेशन डाल देना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92, इसका आंसर आपका बन रहा है डी एम के। ये तो सिंपल थे सारे, ये बिल्कुल सिंपल थे। ये पाई चार्ट का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करोगे 75% आ जाएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट आपका मैथ्स का क्वेश्चन ये था, इसको सॉल्व करोगे ये आपका 76 आ जाएगा। इसमें a minus b whole cube का फॉर्मूला, इसमें कुछ नहीं करना था, पहले x upon one minus x की वैल्यू निकालनी थी आपको, वो आ जाती 4, वो निकाल के देख लेना। फिर a minus b x minus one by x whole cube का फॉर्मूला लगाना था, वहाँ से इन टर्म की इसकी वैल्यू आ जाती है आपकी, ठीक है। ये तो मैंने पढ़ाया हुआ है, अगर नो सोल्यूशन हो तो क्या होता है, A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one by C two, तो ये कंडीशन आपको लगानी थी, वहाँ से के की वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ जाती, ठीक है। ये हीरो फार्मूला लगाना था, अगर ट्रायंगल की तीनों साइड्स गिवन हो तो उसका एरिया फाइंड करना हो तो हीरो फार्मूला लगा के निकाल सकते हो, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये यहाँ पे आपको सेंट्राइड दिया था, सेंट्राइड कितना दूर है इस साइड से वो फाइंड करना था। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में आपको पता है जो मीडियन होता है, पहले मीडियन फाइंड करना होगा। यहाँ पे मीडियन होता है three by root two into side की जो लेंथ होगी, so three by root two into sixteen into root three करो तो साइड की लेंथ ट्वेंटी फोर आ जाएगी। तो साइड की लेंथ के वन बाई थर्ड यहाँ से साइड से दूर होता है ये मीडियन, साइड से अगर पूछे, अगर वर्टेक्स से पूछे, अगर यही क्वेश्चन वर्टेक्स से पूछा होता तो वहाँ से टू बाई थ्री टाइम्स दूर होता है मीडियन की जो लेंथ होगी, मीडियन की लेंथ 24 है तो यहाँ पे हमें साइड से पूछा तो one by third of twenty four करेंगे, वो आपका आ जाएगा 8 सेंटीमीटर। अगर यहाँ वर्टिक्स से पूछा होता तो टू बाई थर्ड हो जाता। So A part is your यहाँ पे आपका आंसर है। इसका आंसर आपका ये जो ज्योमेट्री का क्वेश्चन है यहाँ सॉल्व किया देख सकते हो, ये सेवेंटी थर्टी वन डिग्री आपका इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ये आपका आंसर है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, इसका आंसर आपका twenty three is to sixteen, twenty three is to sixteen इसका आंसर है, सॉल्व कर लेना। अभी सिर्फ मैं आपको आंसर बता रहा हूँ, आंसर चेक कर लो। ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन आ गया, इसका आंसर आपका six twenty five, six twenty five. Question number seventy, ये आपका वर्क एंड टाइम से क्वेश्चन आ गया, इसका आंसर है seventy two by thirteen. Ages का क्वेश्चन सेम ऐसे कितने क्वेश्चन पढ़ाएँ जब एजेस वाली वीडियो अब मैं, मैंने अपलोड की थी, तो इसका बी पार्ट आंसर है, इसके मैंने दस क्वेश्चन सेम तरह के करवाए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, इसमें भी आंसर नहीं है, इसको भी रिप्रेजेंटेशन करना, इसका आंसर 1.4 समथिंग आ रहा है, बट वो ऑप्शन में नहीं है, सो ये भी आपकी, ये भी क्वेश्चन आपका डिस्कार्ड होने वाला है। क्वेश्चन नंबर देख लेना एक बार, आप भी चेक कर लेना, क्या पता मैं ही गलत हूँ, ठीक है, आप भी एक बार चेक कर लेना। मेरे हिसाब से जो आंसर बन रहा है 1.42 आना चाहिए। कंपाउंड इंटरेस्ट से क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल सीधे क्वेश्चन है जो मैंने करवाए हुए हैं। डी पार्ट इसका आंसर है 200%, सीधा फॉर्मूला लगाना था वो कितने। इस पेपर को एनालाइज करके मुझे ये पता चला सिलेबस को इन्होंने ध्यान में नहीं रखा है इस पेपर में, इन्होंने नहीं देखा सिलेबस, इन्होंने मैथ्स के सारे टॉपिक चेक, सारे टॉपिक से क्वेश्चन डाले हैं, Reasoning के हर एक टॉपिक से क्वेश्चन डाला है, जो सिलेबस में था उससे थोड़ा बाहर भी इन्होंने टच किया हुआ है इस बार। सो आपकी प्रिपरेशन इस तरह से होनी चाहिए कि Reasoning और मैथ्स के तो हर टॉपिक आपको आना ही आना चाहिए। अब देखो यहाँ पे कुछ ऐसे टॉपिक भी डाले हुए हैं जो इन्होंने सिलेबस में दिए ही नहीं थे, जैसे ये लीनियर, देखो लीनियर इक्वेशन से इन्होंने क्वेश्चन डाल दिया, ये तो आपको नहीं था सिलेबस में, ठीक है ना। ये अब हीरो फार्मूला का क्वेश्चन डाल दिया, ये भी सिलेबस में नहीं था कहीं पे भी, ज्योमेट्री तो नहीं थी, सिर्फ मेंसुरेशन थी। मेंसुरेशन में आ सकता है ये three D two D figures में, हाँ ये तो है सिलेबस में, ये है, सॉरी ये वाला है, ये भी है, ये तो सारा आपका मेंसुरेशन में आएगा, ठीक है। ये तो मेंसुरेशन में नहीं आ रहा ना, ये तो एंगल फाइंड करने के लिए बोल रहे हैं, तो mensuration deals with area and volumes, so ये, ये भी आपका आउट ऑफ सिलेबस ही रखो। सो के, के, कुछ भी डाल रहे हैं, कुछ भी डाल रहे हैं, ठीक है, जो भी उनको टॉपिक मिल रहा है वहाँ से क्वेश्चन डाल रहे हैं, इतने भी नहीं है बट कुछ हैं जो आउट ऑफ सिलेबस हैं, ठीक है। लेकिन मैन तो यही टॉपिक है मैथ्स और Reasoning के, तो ये तो आपको आने ही आने चाहिए। सो ये कुछ क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए थे, अगर जो बच जाएंगे वो मैं और वीडियो आपको डाल दूंगा with explanation. Thanks for watching. If you like the video please subscribe the channel. Veterinary का जो एग्जाम आ रहा है उसके भी यही टॉपिक, ये सारे टॉपिक अब उसमें रिपीट होने वाले हैं, तो इनकी प्लेलिस्ट बनी है, आप प्लेलिस्ट में जाके सारे टॉपिक देख सकते हो सैम, और आप देखोगे जब आपको पता लगेगा ये सारे क्वेश्चन मैंने पढ़ाए हुए हैं। Thanks for watching.